दोस्तों गरूर पुरान में इस तरह के कई संकेतों के बारे में बताया गया है जो हमें बताते हैं कि इश्वर की हम पर विशेश कृपा है यहां हम इस वीडियो में ऐसे आठ संकेतों के बारे में बताएंगे जो हमें परमेश्वर के अत्यांत खुश होने का संकेत देते हैं जीवन में कभी भी कुछ ऐसे चीज़े हो जाती हैं जिनें देखकर ऐसा लगता है कि मानों हम पर कोई देविय कृपा बरस रहे हो और उसके आस पास एक साकरात्मक वातावरन महसूस होता है भविश्य की कोई फिक्र उसे नहीं सताती क्योंकि उसमें इतना आत्मे विश्वास भर चुका होता है कि उसे लगता है कि भविश्य में भी वो कुछ भी कर सकता है गरोर पुरान में भी इस तरह के संकेतों के बारे में बताया गया है जो बताते हैं कि इश्वर की हम पर विशेश कृपा है जोतिश विशेशग्यों की माने तो जो लोग देवी देवताओं की पूजा पाट करते हैं मंत्रों का जाब करते हैं और अच्छे कर्म करते हैं उनसे देवी देवता अत्यंत प्रशन रहते हैं और अपने कृपा बरसाते हैं आईए बताते हैं ऐसे संकेतों के बारे में जो कि आप से देव अत्यंत प्रसन है पहला है जिन लोगों पर भगवान की कृपा होती है उनमें तमाम स्थीतियों के बारे में पहले से ही आभास होने लगता है ऐसे में वे कई घटनाओं का इशारा होने से पहले ही समझ लेते है दूसरा अगर आप अपनी सिक्षा का सही प्रयोग करके उससे परिवार चला पा रहे हैं तो ये इश्वरी कृपा से ही संभव है दुनिया में तमाम ऐसे लोग हैं जो सिक्षित होने के बावजूद सिक्षा का सही प्रयोग नहीं कर पाते तीसरा जिन लोगों की सेहत अच्छी रहती हैं उनपर भी परमेश्वर की विशेश कृपा होती है सेहत खराब होने से सिर्फ आपके शरीर पर ही असर नहीं पड़ता तीसरा, जिन लोगों की सेहत अच्छी रहती है, उन पर भी परमेश्वर की विशेश कृपा होती है सेहत खराब होने से सिर्फ आपके शरीर पर ही असर नहीं पड़ता, बलकि काफी आर्थिक नुकसान भी होता है इसलिए निरोगी काया प्राप्त किये लोगों को खुद को भाग्यवान समझना चाहिए चौथा, यदि आपको जीवन में सुयोग्य जीवन साथी मिला है, तो ये भी परमेश्वर की ही कृपा से ही संभव है एक अच्छा जीवन साथी आपके पूरे जीवन को खुशहाल बना सकता है, लेकिन अगर जीवन साथी खराब मिल जाए, तो पूरी लाइफ, जगड़े और क्लेश के बीच गुजरती है पांच्वा, अगर किसी व्यक्ति की संतान आज्याकारी है, तो ये भी परमेश्वर की ही कृपा है, वरना आज के युग में ज्यादा तर लोग अपनी संतान की वजह से ही दुखी है चठा, सही गलत के बीच अंतर करने की क्षमता जिन लोगों के पास है क्षमता है